देश में बहुत बड़ी ऐसी संख्या है जो चाहती है कि अपने देश के प्रधानमंत्री वो विभिन्न विषयों पे अपनी राय रखें और साथ में लीडर ऑफ अपोजिशन है वो मुख्य विपक्षी पार्टी उस पर राय रखे। लेकिन क्या आज 2014 के बाद से ये संभव है? हमको तो नहीं लगता 2014 के बाद 2024 में बैठे हैं, आज तक कभी ऐसा हुआ भी होगा या आपके या हमारे स्मरण में ऐसा हुआ है। आज क्या ऐसा हो सकता है कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी हो या जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू हो या कोई और बड़े कॉलेजेस हो, ऐसे इस तरह के संस्थान में इस तरह की ऐसी चीजें हों? कम से कम जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटीज में एक कम से कम एलओपी के देश की विभिन्न जटिलताओं के विषयों पे उनकी बात तो रखने को मौका मिल रहा है। इसमें भारतीय जनता पार्टी को इतनी चुभन क्यों हो रही है? अगर देश में ये माहौल हो सकता है तो किसी को बाहर बोलने की जरूरत ही नहीं है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को परेशानी इसलिए है क्योंकि खुल के मुखर के राहुल गांधी बोल रहे हैं और उनकी पोल खोल रहे हैं, इसलिए स्थिति खराब है। अब रही बात आपकी जो आपने बोली।
मैं जवाब ले लेती हूँ सुधांशु जी। हाँ सुधांशु जी आगे हैं, आपने बड़ा सवाल खड़ा किया है, मैं जवाब ले लेती हूँ। सुधांशु त्रिवेदी जी वो कह रहे हैं राहुल गांधी विदेश में खुलकर बोल रहे हैं, इस वजह से बीजेपी डरी हुई है। और अभी गिरिराज सिंह का बयान सामने आया है, वो कह रहे हैं कि देश विरोधी बयान की वजह से राहुल गांधी की संसद सदस्यता समाप्त कर दी जाए। सुधांशु त्रिवेदी जी, कौन सा बयान है जिसके आधार पर उनकी सदस्यता ही खत्म करने की मांग आप लोगों की ओर से की जा रही है?
<clears throat> देखिए आशुतोष जी ने जो आ, मैं जवाब देता हूं। देखिए आशुतोष जी ने जो बात कही, बहुत वाजिब, बड़ा मौजूद सवाल किया है। उन्होंने कहा देश की यूनिवर्सिटी है, तो मैं पूछना चाहता हूं राहुल गांधी को देश में कौन सी यूनिवर्सिटी ने बुलाया है आज तक? हमारी सरकार छोड़िए, 2004 से 14 के बीच में बताएं भारत की कौन सी यूनिवर्सिटी में उनको बुलाया गया है बतौर विचारक? कांग्रेस के कई नेता जिन्हें बुलाया जाता था, चाहे हमारे लाख विरोधी रहे हो, अनाप शनाप बोलते हो, मणिशंकर अय्यर को बुलाया जाता था, शशि थरूर को बुलाया जाता था, सलमान खुर्शीद को बुलाया जाता था, बहुत सारे ऐसे लोग रहे हैं जिनको बुलाया जाता था। ये राहुल गांधी को यहां तो कोई बुलाता नहीं, तो वहीं पे कौन बुलाता है? ये कौन लोग हैं जो उन्हें बुलाते हैं और फिर कौन लोग किससे मिलाते हैं? क्या वो वहां भारत विरोधी ट्यूटोरियल लेते हैं और फिर वहां से प्रैक्टिस करके आते हैं? अन्यथा मैं पूछना चाहता हूं और मैं एक और बात कहना चाहता हूं आशुतोष वर्मा जी, राहुल गांधी जी की छवि एक नेता की है और वैसे एक विचित्र नेता की है।
हम्म।
उनकी छवि उस कैटेगरी वाले नेता की नहीं है जिसको बुलाकर लेक्चर करवाए जाते हैं। जैसे मैंने बोला कि कांग्रेस में शशि थरूर जाते थे, लेक्चर करते थे पुराने जमाने में, एक वही इंटेलेक्चुअल नेता वाली छवि, अरुण जेटली जी, चिदम्बरम को बुलाए वो भी फिर भी समझ में आता है। ये राहुल गांधी की तो वो छवि नहीं कि यूनिवर्सिटी में बुला के बताया जाए। फिर ये कौन लोग हैं भाई? और फिर जैसे ऐसे लोगों से मिलते हैं, ऐलान उमर ही मिलती है। पन्नू की तारीफ, पाकिस्तान की तारीफ, गजब है साहब। ऐसा तो आपको नेता प्रतिपक्ष नहीं मिला होगा भारत के इतिहास में। अब मैं उसकी बात का जवाब देता हूं जो गिरिराज सिंह जी ने आरोप लगाए, मेरा जरा आप ज्ञानवर्धन कर दीजिएगा।
हम्म।
भारत के इतिहास के पहले नेता प्रतिपक्ष हैं जिन्होंने घोषित भारत विरोधी सांसद के साथ मुलाकात की है, उस एलान उमर जिसको पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में पाकिस्तान ने स्पॉन्सर्ड करके भेजा था अपने फेवर में स्टेटमेंट देने के लिए, जिनकी भारत विरोधी छवि एकदम स्थापित है।
बुलाया था। हम्म। हम्म।
वो भारत के इकलौते नेता प्रतिपक्ष हैं जिनके बयान को पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशंस में भारत के खिलाफ प्रयोग किया है। वो इकलौते भारत के नेता प्रतिपक्ष हैं जिसको गुरपतवंत सिंह पन्नू जैसे भारत विरोधी व्यक्ति ने बधाई दी है। मेरे विचार से उन्नीस सौ सैंतालीस से आज तक जितने भी नेता प्रतिपक्ष रहे, एक ये हैं, एक हम थे। उन्नीस सौ पंचानवे में अटल बिहारी वाजपेयी जी जिनेवा में पाकिस्तान के विरुद्ध भारत का नेतृत्व करते हुए गए थे और नरसिम्हा राव सरकार को पूरा श्रेय दिया था।
ठीक है। हम्म।
narendra modi जी ने जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने देहाती औरत शब्द मनमोहन सिंह के लिए कहा था तो बतौर मुख्यमंत्री गरज कर उन्होंने कहा था ये 125 करोड़ भारतवासियों का अपमान है, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन होता हमारे पीएम। एक हम थे, ये है।
सुधांशु त्रिवेदी जी, लेकिन पहले सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की जुबान कम से कम देश को लेकर एक होती थी ना विदेश में। अब तो ऐसा लगता है कि दोनों में ही आपस में प्रतिस्पर्धा चल रही है। मैं बाकी मेहमानों के पास जाऊंगी, आशुतोष जी मैं आ रही हूं फौरन आपके पास। एक और सवाल का जवाब सुधांशु
मैं दस सेकंड में इसका जवाब दे सकता हूं।
नहीं तो हमारी तरफ से कोई बयान बताइए।
जी, ए, एक और सवाल मैं ले लेती हूँ। राहुल गांधी, राहुल, मैं नेहरू जी का जिक्र करके कहा जाता है कुछ हुआ ही नहीं सत्तर साल में, तमाम ऐसे बयान हैं जिस पर मैं आऊंगी सुधांशु जी, लेकिन राहुल गांधी ने एक और बात कही है। उन्होंने कहा है कि मुझ पर बीस से ज्यादा मुकदमे लाद दिए गए इस सरकार के जरिए, मैं अकेला था भारत के इतिहास में जिसे दो साल कैद की सजा मिली, वो भी बिल्कुल छोटे से मामले में। सुधांशु त्रिवेदी जी वो इन तमाम बातों का जिक्र करते हैं अमेरिका में।
बड़े विचित्र बात बता रहे हैं, मतलब उनको यादें नहीं रहता है। आज जो हमारी कैबिनेट या अटल जी की कैबिनेट थी, आधे से ज्यादा तो डेढ़ डेढ़ साल जेल में रह चुके थे। आज बैठे हुए राजनाथ सिंह जी जो डेढ़ साल जेल में रहे, तो क्या बोलने लगता है आदमी, कुछ पता ही नहीं है। और अभी कहते हैं चीफ मिनिस्टर जेल में है, इन्हीं के इसी स्टेटमेंट में जो आपको क्लिपिंग दिखाई दे रही, चीफ मिनिस्टर जेल में है, डेमोक्रेसी खतरे में है।
जी बिल्कुल। हम्म।
तो मैं पूछना चाहता हूं, 2008 में मधु कोड़ा जेल में थे कि नहीं, किसकी सरकार थी? 2006 में शिबू सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री जेल में थे कि नहीं, किसकी सरकार थी? उन्नीस सौ सत्तानबे में लालू प्रसाद यादव जेल में थे कि नहीं, किसकी सरकार थी? उन्नीस सौ छियानबे में बताइए जयललिता जेल में थी कि नहीं, किसकी सरकार थी? और जो पूर्व मुख्यमंत्री जेल में रहे उसमें तो हमारे आशुतोष वर्मा जी के पार्टी के उससे मुख्यमंत्री नहीं थे, मुलायम सिंह जी भी जेल में रहे। ये तो इनके सत्ता में रहते हुए जेल की बात कह रहा हूं। झारखंड मुक्ति मोर्चा रिश्वत कांड इनके जमाने में हुई। और सुनिए, मधु कोड़ा जेल में गए, वो तो छोड़िए, ये कनिमोझी राजा 2011 में जेल गए, हमारी सरकार तो नहीं थी। सुरेश कलमाड़ी 2010 में जेल गए, हमारी सरकार तो नहीं थी। राजीव गांधी पर उन्नीस सौ सत्तासी में आरोप लगा, उन्नीस सौ नब्बे में एफआईआर हुई, हमारी सरकार तो नहीं थी। उन्नीस सौ चौरानबे झारखंड मुक्ति मोर्चा रिश्वत कांड हुआ, तब तीन तीन सांसद जेल चले गए, हमारी सरकार थी क्या? पैंतीस साल में कोई एक लोकसभा बता दीजिएगा आशुतोष जी जिसमें यही लोग अंदर बाहर अंदर बाहर जांच एजेंसियों में।
ठीक है,
ये बताइए मुलायम सिंह और मायावती में डिस्पोजल के केस कब हुए थे?
हम्म।
बताइए आपके नेता पर आय से अधिक संपत्ति का मामला कब दर्ज हुआ था?
कांग्रेस की सरकार में।
बोलिए आशुतोष वर्मा जी।
सीबीआई का केस लालू पे कब लगा? कांग्रेस की सरकार में।
हाँ, अब लोकतंत्र खतरे में है क्या? तब लोकतंत्र खतरे में नहीं था, जो सवाल वो पूछना चाह रहे हैं। इतने सारे उदाहरण भी उनकी ओर से दिए गए।
हाँ देखिए चित्रा जी, बहुत सी अजीब सी बात है। भारतीय जनता पार्टी को ये तो दिखता है कि विपक्ष क्या कर रहा है, लेकिन उनको ये दिखाई नहीं पड़ता जब प्रधानमंत्री बिना वीजा बिना पूछे किसी से जाके पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के यहाँ बिरयानी खाने चले गए। कौन से भाई साहब हिंदुस्तान की बिल्कुल वो, वो थे। मुझे लगता है कारगिल युद्ध का कौन सा समय था और नवाज शरीफ कहाँ थे सबको पता है। क्या बात कर रहे हैं? तो वो aaj tak नहीं है, उसमें मुंह पे दही जम जाता है। अभी जी सेवन समिट में जस्टिन ट्रूडो से बहुत बात करी, जस्टिन ट्रूडो ने खुलेआम बोला कि भारतीय एजेंट और भारतीय लोगों ने वहां पर काम किया जिसकी वजह से जो हमारे आतंकवादी उनको शरणार्थी दे रहे हैं उसका वो सपोर्ट कर रहे हैं जस्टिन ट्रूडो के साथ। उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी जी जो है हाथ मिला रहे हैं, तब तो मुंह में दही जम गया है। लेकिन आज एलओपी क्या कर रहा है वो सुनाई पड़ रहा है। और क्या लोकतंत्र की बात करते हैं, मधु गौड़ा को सरकार ने नहीं किया है। आज जो जो चीफ मिनिस्टर अंदर है उस पर आप चार्जशीट नहीं फाइल कर पा रहे। और क्यों नहीं बोलेंगे? लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व 2024 का इलेक्शन होता है और देश में chief chief election commissioner Arun Goyal ठीक चुनाव के एक हफ्ते पहले रिजाइन कर देते हैं।
हम्म।
aaj tak देश में इसमें बात नहीं हुई। बता दे कौन बात करने का आया? भारतीय जनता पार्टी या देश की सरकार ने कब बोला कि अरुण गोयल क्यों चले गए? बताया गया पर्सनल रीजन से चले गए, चुनाव हो गया। और ये वही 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 अरुण गोयल थे जिन पे सुप्रीम कोर्ट ने कार्रवाई ने कहा कि भाई अरुण गोयल को इतना ज्यादा आप मान क्यों दे रहे हैं कि अभी वीआरएस लिया, अभी फाइल पहुंच गई, अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना दिया।
हम्म।
और वो व्यक्तिगत कारण से वो चुनाव के चार दिन पहले रिजाइन कर देते हैं। इस देश में विचार विमर्श नहीं होता है।
तो आपको लगता है कि अभी भी आप लोगों को मौका नहीं मिला?
और कल उनको कल उनको कल उनको क्रोशिया कल उनको क्रोशिया का एम्बेसडर बना दिया।
आशुतोष वर्मा जी, वो सैंतीस सीटें, सैंतीस सीटें उसी चुनाव आयोग ने जो चुनाव कराए, सबसे बड़ी पार्टी है आशुतोष वर्मा जी।
कल नहीं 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 नहीं, आप जनता को आप नहीं दबा सकती हैं।
और समाजवादी पार्टी अपने जन्म से लेकर आज तक अगर सबसे ज्यादा सीटें हासिल करके आई हुई है अभी अगर मजबूती के साथ, तो वो अभी का मौका है 2024 का।
चित्रा जी, चित्रा जी,
आप बताइए कब मिली थी आप लोगों को सैंतीस सीटें आशुतोष वर्मा जी?
चित्रा जी, चित्रा जी मेरी मिली थी। चित्रा जी मैं आपको फिर बोल रहा हूं, लोकतंत्र को तोड़ने का काम भारतीय जनता पार्टी करती है और ये देश की देवतुल्य जनता है जो इसको तोड़ने नहीं, इनका मुंह तोड़ जवाब देती है।
जी ठीक है, हाँ ठीक है, हम
और ये बात बताते हैं हमको कि हम देश का नाम नीचा कर रहे हैं।
हम्म।
अरे चार दिन पहले जब ये अमेरिका गए थे प्रधानमंत्री मोदी जी, आपको याद है वो इंटरव्यू जो एकमात्र इंटरव्यू हुआ था, बड़ी मुश्किल से एक इंटरव्यू हुआ था जो बिडेन के साथ में। क्या हुआ था? सबरीना सिद्दीकी पे बोल के गए थे। इनके दो दो रुपए के ट्रोलर जो हैं लगातार उस पर ट्रोल कर रहे थे, फिर माफी मांगनी पड़ी जाके। फिर पूरी देश की मीडिया और यूनाइटेड स्टेट के अमेरिका के प्रेसिडेंट ने बोला ये बहुत गलत है जो भारत वाले कर रहे हैं।
हम्म
नाक तो ये कटाते फिरते हैं अपने वहां, सबका साथ सबका प्रयास के नाम पे बुलडोजर एक्शन करते हैं।
ठीक है सुधांशु जी, आप इस पर जवाब दे दीजिए, फिर मैं बाकी के पास जाऊँगी, दो और लोग इंतजार कर रहे हैं, विशाल मिश्रा जी हैं, अजय वर्मा जी।
प्रधानमंत्री की मोदी के मुंह। से एक बार आवाज़ नहीं निकलती है।
सुधांशु जी, उनकी बातों पर जवाब, वो गंभीर आरोप लगा रहे हैं आप लोगों के ऊपर।
मैं,
Chitra ji one to one है क्या डिबेट?
मैं देखिए आशु, मैं, मैं बिल्कुल, हाँ मैं बता रहा हूं।
आ रही हूं अजय जी, हाँ बोलिए।
अरे अभी, अरे आपके इंडी गठबंधन के सहयोगी हैं महोदय, थोड़ा हिस्सा दीजिए, मैं जवाब दे रहा हूं इनको, जवाब दे दूं फिर आपकी भी बात का जवाब दूंगा। देखिए आशुतोष वर्मा जी भद्रता से बहस करते हैं, अपेक्षाकृत सपा के जितने विधायक हैं उनके मुकाबले, तो उन्होंने ये दो रुपए के ट्रोलर वर्ड नहीं यूज करना चाहिए।
आप ही ले लीजिए सारा टाइम, हम तो दर्शक दीर्घा में बैठे हैं।
आप वर्ड बाय वर्ड बताता हूं। आपने कहा कारगिल पे हमारे मुंह में दही जमा गया, महोदय क्या आपके कान में केल तेल जमा है क्या? अरे अब तो मुंह से कौन पाकिस्तान के लोगों ने बोल दिया। अभी पिछले महीने तो नवाज शरीफ ने बोला है कि वाजपेयी साहब ने लाहौर में आके मुआहिदा किया था, हमने खिलाफ वर्जी की, और जनरल मुशर्रफ बोल चुके हैं कि हम यूज हुए और हमने उसके अंदर धोखा दिया था भारत को। अब भैया उस समय का सेना अध्यक्ष और प्रधानमंत्री दोनों बोल चुके हैं, पता नहीं कान में कौन सा मैल जमा है कि सुनाई नहीं पड़ती।
तो नवाज़ शरीफ से क्या मिलने गए थे फिर?
भारत के पक्ष की कोई बात नहीं सुनाई पड़ेगी भारत के विरुद्ध।
तो तो नवाज़ शरीफ से क्या मिलने गए थे?
और पन्नू की बात इन्होंने कही कि कनाडा की सरकार, सर अपने अपने टर्न पे बोलिए, अपने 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 टर्न से बात। अरे नवाज शरीफ को बिरयानी नहीं खाई थी मेरे भाई ना, मोदी जी वेजिटेरियन है और पाकिस्तान में वेज बिरयानी नहीं मिलती, वेज बिरयानी सिर्फ भारत में मिलती। और उसके बाद कितनी धूल चटाई, पटक पटक के चटाई उरी में, बालाकोट में, वो भूल गए, वो कहानी बहुत पुरानी हो गई।
तो फिर क्या खाया? तो फिर क्या खाया? तो क्या खाया? ये बताइए, बिरयानी नहीं खाया तो क्या खाने गए थे?
अब प्लीज अपने अपने टर्न, अपने अपने टर्न पे बोलिए, अपने अपने टर्न पे बोलिए।
नहीं, पुरानी नहीं हो गई, पाकिस्तान पुराना नहीं हो गया है।
मैं कोई
ठीक है, ठीक है, और उनको बोल लेने
नहीं, टर्न पर नहीं, सही
डिस्टर्बेंस नहीं कर रहा था,
दीजिए, बाकी लोग भी इंतजार कर रहे हैं।
सवाल का सही जवाब दीजिए।
मैंने कोई किसी के बीच में नहीं बोला बात क्यों।
आशुतोष जी उनकी बात हो जाए, अजय वर्मा भी इंतजार कर रहे हैं, विशाल मिश्रा जी भी।
अरे पता है सर, अनकंफर्टेबल फैक्ट आता है तो यही विकल्प रहता है, अनकंफर्टेबल फैक्ट में यही होता।
बोलिए सर, बोलिए बोलिए,
अब आगे बोलता हूं, इन्होंने कहा जस्टिन ट्रूडो की बात, अरे गुरपतवंत सिंह पन्नू कहता है कि मोदी जी की सरकार तो मेरी जानी दुश्मन है और Rahul Gandhi में जानशी नजर आता है।
फंसे हुए हैं।
गजब है साहब, जो भारत को तोड़ने की बात करता है उसको मोदी जी की सरकार में जानी दुश्मन और इनमें जानशी नजर आता है। मैं पूछना चाहता हूं, इल्हान उमर से मिले, किस भारत समर्थक सांसद से मिले?
मैं पूछ लेती हूँ।
एकमात्र सांसद है जो मैंने आज प्रेस में भी बोला है, बेंजामिन गिलमैन, जिसको भारत सरकार ने पद्म भूषण दिया 2016 में डेथ हुई, कभी मिले उससे?
हाँ,
कभी फ्रैंक पोलोन से मिले, कभी गैरी एकरमैन से मिले, कभी जोसेफ कॉली से मिले, कभी एडवर्ड रॉयस से मिले ना?
हम्म,
बोलो ना मेरे भाई, इंडिया कॉकस है वहां, 100 से अधिक सांसद हैं उसमें जो भारत के समर्थक हैं।
मैं अजय वर्मा जी से जवाब ले लेना चाहती हूँ। ठीक है, वो कांग्रेस पार्टी का पक्ष रखते हैं।
दिखाइएगा कितनों के साथ फोटो है।
अजय वर्मा जी जरा बताइए, ये लगातार हम तस्वीरें, ये इल्हान उमर से मुलाकात के पीछे क्या मकसद है जो बीजेपी की ओर से सवाल पूछे जा रहे हैं? और मेरा दूसरा सवाल यह है, जब Rahul Gandhi विदेश में जाके ये कहते हैं कि मैं देश में नहीं रहना चाहूंगा जहां पर नब्बे फीसदी लोगों के पास अवसर नहीं है, क्या बताना चाहते हैं Rahul Gandhi अजय वर्मा जी? और 2014 के पहले क्या नब्बे फीसदी लोगों के पास अवसर थे जब कांग्रेस पार्टी की यूपीए की सरकार थी?
चित्रा जी, अभी ज्ञानवान डिग्रीधारी प्रवक्ता कह रहे थे, भाई हम तो राष्ट्रद्रोही लोग हैं, देशद्रोही लोग हैं, राष्ट्रवादी लोग ये कह रहे थे कि साहब एक स्पॉन्सर्ड लेटर पाकिस्तान ने दिया था इनको वहां जाने के लिए, तो खाली कहेंगे इनसे पूछिए स्पॉन्सर्ड लेटर की कॉपी aaj tak पे दिखा दें कि वो कौन सा स्पॉन्सर्ड लेटर पाकिस्तान ने दिया था किसी को जाने के लिए। सिवाय जोर से बोलो, तेज बोलो, रोज बोलो, झूठ बोलो, और फिर मैं देश को शर्मिंदा करने का। Rahul Gandhi तो प्रधानमंत्री भी नहीं है, narendra modi जी तो देश के ज्ञानवान प्रधानमंत्री हैं और, और विश्व गुरु हैं। जब अभी रशिया गए थे तो जेलेंस्की ने न्योता दिया था क्या यूक्रेन में और रशिया में पुतिन ने, और रशिया में जाके ये कहा मित्रों 2014 से पहले भारत
अजय वर्मा जी, आपके नेता के बारे में सवाल पूछा गया है, आप, आप भटक जाते हैं अजय वर्मा जी, आपके साथ बड़ी दिक्कत है।
नहीं नहीं मैं, मैं, मैडम हमने आप चित्रा जी सुनना तो पड़ेगा आपको, अरे फिर मैं शांत हो जाऊंगा, उसका मैं जवाब दूंगा, पहले ये बताऊंगा आपको।
Rahul Gandhi ने विदेश में जो बयान दिया है उस पर यह सवाल है। अभी narendra modi रशिया में जाकर और जेलेंस्की से जाकर यूक्रेन में क्या उस पर नहीं जाते हैं, Rahul Gandhi पर रहते हैं ना सर।
अब आप हमारे जबान को डिस्टर्ब करेंगी नहीं, वो हम बताएंगे।
आपके नेता के बारे में बोलने का मौका आपको दिया जा रहा है, आप पता नहीं कहां चले जा रहे हैं, बोलिए।
नहीं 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 नहीं, आप मौका दें या ना दें ये कोई एहसान नहीं है, सुन लीजिए, मत दें आप मौका, मैं चुप बैठ जाता हूं, सुनना तो पड़ेगा इस लोकतंत्र में। जब ये कहा कि भारत निराशा और हताशा में जी रहा था तो भारत बड़ा शर्मिंदा हुआ।
हाँ,
निन्यानवे से चार तक अटल जी की सरकार थी, अटल जी मेरे ख्वाब में आए थे, वो कह रहे थे अरे देखो घमंडी जी रहे हैं, मुझे भी बेइज्जत कर रहे हैं, तो क्या इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए, भारत से माफी मांगनी चाहिए। और ये कहा था एक विदेश की यात्रा में कि मुझे शर्मिंदगी होती है कि मैं भारत में पैदा हुआ। ये माननीय प्रधान, वो वीडियो भेज रहा हूं आपको, वो चैनल पर दिखाइए, तो शर्मनाक और निंदनीय है, इस पर ये लोग नहीं बोलेंगे।
किसने बोला था मुझे शर्म आती है मैं भारत में पैदा हुआ हूं?
और Rahul Gandhi ने ऐसा कोई भी,
किसने बोला था अजय वर्मा जी?
मैं दे रहा हूं आपको बयान भेज रहा हूं आपको, narendra modi जी ने कहा, उसका वीडियो भेज रहा हूं, आप दिखा दीजिए।
बोला किसने था ये तो बताइए। हाँ।
प्रधानमंत्री narendra modi जी ने, ठीक है।
हाँ।
अब मेरी सुन लीजिए कि Rahul Gandhi ने कोई ऐसा बयान नहीं दिया जिससे उनको शर्मिंदगी हो, केवल भाजपा IT cell और उनका देसलाई गैंग इस काम में लग रहा है।
हाँ,
मैं पूछना चाहता हूं कि अभी मंत्री ये कह रहे थे कि Rahul Gandhi देश विरोधी लोगों से मिले हैं हमेशा, तो क्या भारत की संसद में देश विरोधी लोग हैं? Rahul Gandhi संसद में रहते हैं, सिवाय झूठ बोलो और केवल बदनाम करिए। Rahul Gandhi देखिए अमेरिका की सांसद है वो लेडी, अमेरिका एक शक्तिशाली देश है, रेड कारपेट लेने narendra modi जी जाते हैं और एक कम, भारतवासी कमला हैरिस को कहते हैं अब की बार ट्रंप सरकार, हैरिस को हराइए। और वहां जाके जब ये अमेरिका किसी को भेज रहा है तो उसका अपना मापदंड किसको भेज रहा है।
कहां पहुंच गए अजय वर्मा जी, आपको तो बड़ी नॉलेज कम है भाई, मैं हैरान हो रही हूं।
वहां पाकिस्तान, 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 पाकिस्तान।
ये अब की बार ट्रंप सरकार, ये तो बहुत बीते दिनों की बात हो गई, उस समय तो कमला हैरिस प्रेसिडेंट की उम्मीदवार भी नहीं थी, कहां की बात कहां अजय वर्मा जी, थोड़ा सा आप नॉलेज रखा करिए, मैं हैरान हो रही हूं
क्या बतख
चित्रा जी, चित्रा जी, नहीं नॉलेज आप जरा सी।
तथ्यों को कैसे, मतलब आप स्क्रीन पर आकर हमारे aaj tak के दर्शकों के सामने झूठ बोलेंगे और मैं आपको झूठ बोलने की इजाजत नहीं दे सकती।
पंडित जवाहरलाल नेहरू को कितने दिन हो गए? 500 बार पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम देश के प्रधानमंत्री लेते हैं, इंदिरा गांधी जी का नाम लेते हैं।
गलत बयानी नहीं, एक बार एक बार ठीक है अजय वर्मा जी, आपकी बाकी बातों से सहमत हो सकती हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि अगर नेशनल चैनल पर aaj tak जैसे चैनल पर बैठे हुए हैं तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि अगर आप झूठ बोल रहे हैं तो मैं आपको करेक्ट करूं, और मैं आपको गलत नहीं बोले, मैं बोल रही हूं सर, कमला हैरिस को वो राष्ट्रपति बनाने के लिए, मनाने के लिए अब की बार ट्रंप सरकार कर रहे हैं।
तो नहीं नहीं नहीं, गलत बात नहीं करिए आप। ये कुछ भी बोलेंगे, ये झूठ बोलेंगे, ये कुछ भी बोलेंगे।
सर कहां की बात कहां लेकर जा रहे हैं, मतलब मैं हैरान हो रही हूं। और आप प्लीज आगे से जब भी आइएगा हमारे चैनल पे थोड़ा सा तैयारी करके आइएगा।
पुरानी बात, जब कमला हैरिस उपराष्ट्रपति।